हेलो स्टूडेंट्स, मैं अमृत कौर। I hope आप अपने घर में सेफ होंगे। स्टूडेंट, हमारा आज का जो टॉपिक है वो है लेवल ऑफ टीचिंग्स, यानी टीचिंग के स्तर, कौन-कौन से लेवल होते हैं टीचिंग में। हमारी टीचिंग और लर्निंग की जो प्रोसेस है वो बहुत ही जटिल एक प्रोसेस होता है। इस प्रोसेस में लर्निंग जो है उसको हमें अपनी इम्प्रूव करने के लिए बहुत सारी जो टीचिंग जो क्रियाएँ होती हैं उनको संपूर्ण किया जाता है। इन टीचिंग क्रियाओं को का चयन करने के आधार कुछ जो है उद्देश्यों को माना गया है, जिन्हें पहले से ही निर्धारित किया जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि शिक्षण का कोई भी कोई एक ही उद्देश्य नहीं होता, अनेक उद्देश्यों को ध्यान में रखकर हम टीचिंग टीचिंग जो है वो की जाती है। दूसरे शब्दों में हम यह भी कह सकते हैं कि सभी शिक्षण उद्देश्य अधिगम को किसी न किसी रूप में प्रभावित करते हैं। किसी भी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को तीन मुख्य स्तरों को प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है, जो इस प्रकार से हैं। उसमें पहला हमारा स्तर है मेमोरी लेवल यानी कि स्मृति स्तर, दूसरा हमारा है बोध स्तर यानी अंडरस्टैंडिंग लेवल, और तीसरा हमारा है रिफ्लेक्टिव लेवल यानी कि चिंतन स्तर। तो आज स्टूडेंट जिसका हम डिस्कस करने वाले हैं वो है हमारी सबसे पहला जो लेवल है वो है memory level of the teaching. तो हम इसके बारे में अब डिस्कस करते हैं। जो स्मृति लेवल का जो है स्तर का जो शिक्षण है वो क्या होता है। जब बालक अथवा व्यक्ति जीवन में किसी नए पदार्थ, प्राणी, व्यक्ति, स्थान आदि को देखता है या उसके बारे में सुनता है, तब वह अपने जो है माइंड से उस वस्तु आदि से संबंधित एक जो है या तो कोई पिक्चर या कोई उसकी आ, मतलब एक ऐसी वॉइस अथवा दोनों में से दोनों ही प्रकार को अपने जो है माइंड में अंकित कर लेता है। और कभी वह पुनः उस वस्तु को देखता है और उसके बारे में या सुनता है तो उस वस्तु का वह चित्र उसके या उसकी ध्वनि पुनः ही उसकी ध्वनि की सहायता से वह पुनः ही उससे संबंधित जानकारी को याद कर लेता है, यानी कि मेमोरी उसकी दोबारा से रिकंटिन्यू हो जाती है। इस प्रकार किसी देखी, सुनी या सीखी हुई वस्तु, बात, सूचना आदि को याद करना ही स्मृति कहलाती है। इसी के आधार पर हमारे कुछ विद्वानों ने इससे रिलेटेड कुछ ऐसी डेफिनेशंस दी हैं, जैसे कि वुडवर्थ हैं, उन्होंने बोला है memory is the direct use of what is learned, कि सीखे हुए अनुभवों का सीधा उपयोग ही स्मृति कहलाता है। इसमें हमारे एक और विद्वान हैं मैकडूगल, वो हमें क्या सिखाते हैं, वो हमें बताते हैं memory implies imagining of event and experienced in the past and recognising them to one's own past experiences, यानी कि स्मृति का तात्पर्य भूतकालीन घटनाओं के अनुभव की कल्पना एवं पहचान से है, जो कि अपनी ही भूतकालीन अनुभव से होते हैं। एक और हम विद्वान की एक डेफिनेशन को और देखते हैं, स्टाउट, तो वो हमें कहते हैं कि memory is the idea revival in which object of past experiences reinstate As far as possible in order and manner of the original occurrence यानी कि स्मृति एक आदर्श पुनरावृत्ति है जिसमें तत्काल के अनुभव उसी क्रम और ढंग से जागृत होते हैं जैसे वे पहले हुए थे। अब हम आगे देख रहे हैं कि हमारे पास है फेसेस ऑफ मेमोरी, यानी कि कौन कौन सी मेमोरी की अवस्थाएँ होती हैं। तो इसमें हमारी पहली है अधिगम। अधिगम के आधार पर हम कह सकते हैं इस अवस्था में किसी आ, में व्यक्ति किसी सूचना, जानकारी, तथ्य आदि को पढ़कर, देखकर, सुनकर या अनुभव करने के बाद सीखता है। सीखने का यह कार्य सदैव चेतन मन द्वारा किया जाता है। इसी अवस्था में जीवन के अनुभव मानवीय संस्करणों के रूप में हमारे मस्तिष्क में अंकित हो जाते हैं। हमारे इसमें दूसरा पॉइंट है धारण करना। इसके अंतर्गत हम आपको बता सकते हैं कि अधिगम द्वारा सीखी गई बातें, जानकारी स्थायी नहीं होती, परंतु धारण करने की प्रक्रिया द्वारा उसे स्थायी बनाया जा सकता है। हमारा तीसरा है प्रतिस्मरण। तो प्रतिस्मरण के अनुसार हम बताते हैं कि धारण किए हुए अनुभव को फिर से चेतन मन में लाना ही प्रतिस्मरण कहलाता है। तो हम अगर कोई चीज़ दोबारा से याद करते हैं तो उसे ही प्रतिस्मरण बोल सकते हैं। हमारा लास्ट है पहचान। जब किसी भी सीखी धारणा या धारण की हुई बात, जानकारी, वस्तु आदि को पुनः देखकर व्यक्ति उसे पहचान लेता है, अर्थात उस बात, जानकारी से संबंधित प्रत्येक सूचना उसके चेतन मन में लौट आती है, तो उसे पहचान करना कहा जाता है। अब इसके आगे हमारे पास है स्मृति स्तर के शिक्षण की मुख्य आवश्यकताएँ। वो आवश्यकताएँ इस प्रकार से हैं। इसमें शिक्षण में, इस शिक्षण में शिक्षक को ही महत्व दिया जाता है, जबकि विद्यार्थी गौण स्थान उसको मिलता है। विद्यार्थी को अधिक स्वतंत्रता नहीं दी जाती है। जो स्टूडेंट और टीचर के बीच जो है ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं होती है। इसमें विद्यार्थियों को सूचना, जानकारी रटने के लिए प्रेरित किया जाता है। इसमें अभिप्रेरणा का अभाव होता है। इस प्रकार के शिक्षण में बुद्धि का महत्व नहीं होता है, केवल ज्ञानात्मक पक्ष तक ही सीमित रहता है। जो स्टूडेंट द्वारा जितना भी नॉलेज को हाँ मूल्यांकन जो है वो पारंपरिक ढंग से ही किया जाता है। यह शिक्षण बोध स्तर व चिंतन स्तर के के शिक्षण का आधार प्रदान करता है। इसके साथ साथ अब हमारे पास है इसके स्मृति स्तर के शिक्षण के प्रतिमान, यानी कि models of memory level teaching. तो इस इस इन इस प्रतिमान के जो प्रवर्तक हैं वो है हर्बर्ट। इन्होंने इसके प्रतिमानों को आ, से, आ, को सेट किया है, जो कि इनके निम्न सोपान इस प्रकार से है। इनका सबसे पहला उद्देश्य, उद्देश्य के आधार पर ये मानते हैं कि मानसिक पक्षों का परीक्षण, यानी कि मेंटल लेवल्स का जो हम शिक्षण प्राप्त करते हैं, तथ्यों को ज्ञान देना, सीखे हुए तथ्यों को याद करना, याद किए हुए तथ्यों का प्रतिस्मरण और उन्हें पुनः प्रस्तुत करना, यानी कि जो हमने सीखा है उसी को दोबारा से याद करके और उसे दोबारा से सबके सामने प्रस्तुत करना। हमारा इसमें नेक्स्ट पॉइंट है संरचना। संरचना यानी स्ट्रक्चर, तो तैयारी और उद्देश्य कथन, यानी कि तैयारी करना और उसके उद्देश्य को पहले से ही भांप कर रखना कि हमें किस उद्देश्य की पूर्ति करनी है। उसके बाद उसका प्रेजेंटेशन ज़रूरी होता है। उसके बाद उसका बाकियों से कंपैरिजन और रिलेशन, हमें दोनों को ही देखना होता है। सामान्यीकरण हमें सेट करना होता है और लास्ट में हम इसका प्रैक्टिकल यानी कि हम इसका यूज़ करते हैं, प्रयोग करते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है सामाजिक प्रणाली। विद्यार्थियों को प्रेरणा प्रदान करना, पाठ्य वस्तु को प्रस्तुत करना और विद्यार्थियों की क्रियाओं को नियंत्रित करना, यानी कि स्टूडेंट को ओवरऑल जो है सोशलिटी से जोड़ना, जिससे कि स्टूडेंट की क्रियाओं को नियंत्रण करके पाठ्य वस्तु को प्रस्तुत किया जा सके और विद्यार्थियों को प्रेरणा प्रदान की जा सके। इसमें हमारा लास्ट पॉइंट है मूल्यांकन प्रणाली यानी कि इवैल्यूएशन। इस स्तर के शिक्षण में इवैल्यूएशन प्रणाली भी रटने पर केंद्रित होती है, क्योंकि ये पूरा प्रोसेस ही रटने पर केंद्रित होता है। इस प्रकार के शिक्षण के मूल्यांकन में प्राय लिखित और मौखिक दोनों प्रकार की परीक्षाओं का प्रयोग किया जाता है। कभी-कभी इसके मूल्यांकन में जो हमारे ऐसे टाइप जो क्वेश्चंस होते हैं, जो परीक्षाएं होती हैं, उनके साथ-साथ जो हमारे वस्तुनिष्ठ परीक्षाएं होती हैं यानी कि एम सी क्यूज़ क्वेश्चन होते हैं, जिनके हमें एक क्वेश्चन के चार आंसर ऑलरेडी दिए हुए होते हैं और हमें सही उत्तर पर निशान लगाना होता है, सही उत्तर बताना होता है, उसका प्रयोग भी किया जाता है इसकी मूल्यांकन प्रणाली को प्राप्त करने के लिए। तो कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा जो लेवल है वो स्मृति यानी कि मेमोरी, और मेमोरी मतलब कि एक पहले से देखे सुने ज्ञान को अपने अंदर से दोबारा ही विस्तृत करके दोबारा सामने प्रस्तुत करना, यही इसके अंतर्गत आता है और इसमें रटने की प्रविधि को थोड़ा सा ज़्यादा महत्व दिया जाता है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम इसके नेक्स्ट जो पॉइंट्स हैं, बोध स्तर और चिंतन स्तर, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you and have a nice day.
हाँ ऊपर अलग नीचे अलग वाला चाहिए। हम्म, हाँ वैसे ही चाहिए। करेंगे अब।